Zidovudine. Zidovudine is an anti-retroviral agent and it is a nucleoside. ये करेगा क्या? It is going to inhibit the action of viral reverse transcriptase, जिसकी वजह से हम इसको एच आई वी की ट्रीटमेंट में यूज़ कर सकते हैं। तो अगर वायरस इन्फेक्शन की पैथोफिजियोलॉजी की बात करें तो जो वायरस का मॉलिक्यूल है सबसे पहले वो आकर होस्ट सेल के साथ अटैच होगा। अटैच होने के बाद it is going to enter into the host cell. उसके बाद एंट्री होगी, एंट्री के बाद उसकी अनकोटिंग होगी। सो जब वो अपना कोट उतार देगा तो फिर क्या होगा कि जो वायरल डीएनए है वो न्यूक्लियस को ट्रांसफ़र करेगा। सो जो वायरल डीएनए है वो न्यूक्लियस यानी जो होस्ट सेल है उसको ट्रांसफ़र करेगा। उसके बाद होगा क्या कि वायरल डीएनए सिंथेसिस स्टार्ट हो जाएगी। सो जब वायरल डीएनए का न्यूक्लियस सिंथेसाइज हो जाएगा, उसकी ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगी, तो उसके बाद उसकी ट्रांसलेशन होगी। सो ट्रांसलेशन के रिजल्ट में जो है वो प्रोटीन्स बनेगी। So there is protein synthesis. फिर उन प्रोटीन्स के ऊपर जो है वो प्रोटीएजेस एक्ट करेंगे और उनकी थोड़ी बड़ी कांट छांट करेंगे, जिसकी वजह से उसका प्रॉपर और स्ट्रक्चर और फंक्शन जो है वो वायरॉन से मिलता जुलता होगा। सो प्रॉपर प्रोटीन बनेगी एंड then finally उन प्रोटीन की असेंबली होगी और साथ साथ बडिंग होगी एंड then वो जो प्रोटीन्स हैं यानी जो वायरस है वो सेल से बाहर निकल जाएंगे in the form of new virions. So ये जो है नॉर्मल एक वायरस की पैथोफिजियोलॉजी है। सो इस केस में आप डिफरेंट ड्रग्स जो हैं वो दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे पहले zidovudine देंगे। अब ये zidovudine क्या करेगी? This is going to turn into zidovudine triphosphate and it is going to interfere with the DNA synthesis of the virus और वायरस भी एचआईवी। सो ये ब्लॉक करेगी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को। सो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को जो चीज़ ब्लॉक करेगी this is zidovudine. Zidovudine के साथ निवारापीन दे सकते हैं। अब ये निवारापीन क्या करेगी? ये भी ब्लॉक करेगी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को, लेकिन सिर्फ एच आई वी वन में। सो अगर एच आई वी वन में सिर्फ बात करें तो निवारापीन है, एच आई वी टू के ऊपर निवारापीन का कोई भी असर नहीं है। So it binds and denatures reverse transcriptase, ये बाइंड करके रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को ही डीनेचर कर देगी। इसके बाद हम सेक्विनावीर दे सकते हैं। सो जो सेक्विनावीर है this is going to inhibit the proteases, ये प्रोटीएजेस के साथ रिवर्सिबली बाइंड करेगी और इन्हें इनहिबिट कर देगी। अब इस प्रोटीएज ने क्या करना था, जो न्यू क्रूड प्रोटीन की सिंथेसिस थी उसको इसने रिफाइन करना था during assembly and budding phase for proper and better structure and function of the new virions. So जिस प्रोटीएज को जिसने इनहिबिट किया it is सेक्विनावीर। इसके बाद एनफिवर्टाइड देंगे, ये भी एच आई वी स्पेसिफिक है। ये करेगी क्या, this is going to block the H I V entry to the cell. So जो एच आई वी ने सेल के अंदर एंटर होना था इस फेज को ही जो ड्रग ब्लॉक करेगी this is Enfuvirtide. It binds the HIV envelope, ये इसके एनवेलप के साथ जो है बाइंड कर जाएगी। इसके बाद एसिक्लोवीर दे सकते हैं। एसिक्लोवीर हेपेटाइटिस में देंगे, होगा क्या, ये फॉस्फोरिलेट होगी into acyclovir triphosphate and it is going to interfere with the viral nucleic acid synthesis and it's going to block the viral DNA polymerase. So जो वायरल न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस है इसको जिस चीज़ ने ब्लॉक किया है, this is acyclovir and it is only in used in hepatitis virus. उसके अलावा हम गैनसिक्लोवीर दे सकते हैं। It's also going to get phosphorylated into ganciclovir triphosphate. It's going to suppress the viral DNA replication. So जो रेप्लिकेशन को जो चीज़ सप्रेस करेगी this is गैनसिक्लोवीर। अब गैनसिक्लोवीर क्या करेगी, गैनसिक्लोवीर ट्राइफॉस्फेट बनकर कम्पीट करेगी गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट के साथ, क्योंकि गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट ने डीएनए के अंदर इनकॉर्पोरेट होना है, इस वजह से जो डीएनए रेप्लिकेशन है वो सप्रेस हो जाएगी। So ganciclovir is going to suppress the DNA replication. उसके अलावा ओसेल्टामाइवीर, ओसेल्टामाइवीर क्या करेगी, it's going to reduce the viral replication. So जो फाइनल स्टेज के ऊपर जो ड्रग एक्ट करेगी this is oseltamivir. It's going to block the neuraminidase. अब ये न्यूरामिनिडेज क्या है, this is an enzyme that is necessary for virion release. So जब न्यूरामिनिडेज ही ब्लॉक हो जाएगा तो जो वायरॉन की रिलीज है वो भी इनहिबिट हो जाएगी। So oseltamivir is used in influenzal infection. उसके अलावा पेलिविजुमाब दे सकते हैं। This palivizumab is a human monoclonal antibody. It's going to block the virus entry into the cell. So जो इनिशियल स्टेज पर अगेन जो ड्रग जाकर एक्ट करने लगी है, this is palivizumab. It is specific for, uh, respiratory syncytial virus. It works against a protein on the surface of the virus. इसके अलावा हम इंटरफेरॉन अल्फा दे सकते हैं, that is specific for hepatitis B and hepatitis C virus. अब इंटरफेरॉन अल्फा क्या करेगी, it's going to kill virus, it's going to kill infected cells. अब ये किस तरह किल करेगी, it produces enzymes that degrade viral messenger RNA and the host messenger RNA of infected cells. So इस तरह हम इंटरफेरॉन अल्फा भी दे सकते हैं। अगर स्पेसिफिकली zidovudine के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो जो zidovudine है इसकी फॉस्फोरिलेशन जब होगी तो ये चेंज हो जाएगा zidovudine ट्राइफॉस्फेट के अंदर। अब ये जो zidovudine ट्राइफॉस्फेट है ये इंटरफेयर करेगा डीएनए की सिंथेसिस के साथ, और जो डीएनए होगा वो वायरल डीएनए होगा। और ये किस तरह इंटरफेयर कर सकता है, it will interfere by blocking the enzyme which is called reverse transcriptase. So इसकी वजह से हम zidovudine को hiv की ट्रीटमेंट में यूज़ कर सकते हैं।
सो अगर फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो zidovudine ओरली देंगे, इसके अलावा आईवी इन्फ्यूजन के थ्रू भी दे सकते हैं। अब जो कंसंट्रेशन है सीएसएफ में zidovudine की वो 65% ऑफ ब्लड लेवल है और जो हाफ लाइफ है फॉल्स ट्राईफॉस्फेट की वो 3 आवर्स है। सो अगर क्लिनिकल यूज़ की बात करें तो एचआईवी वायरस के अगेंस्ट zidovudine देंगे और इसको अकेला नहीं देंगे, बाकी एजेंट्स के साथ कॉम्बिनेशन में देंगे, क्योंकि अगर हम इसे अकेला देंगे तो रेजिस्टेंस के चांसेस हैं। इसके अलावा zidovudine जो है वो प्रोग्रेशन को स्लो डाउन करती है लेकिन डिजीज़ को क्योर नहीं करती। Now the resistance is likely to occur in isolated use, so the drug is used in combination with other antiretrovirals. Toxicity या साइड इफेक्ट्स में ब्लड डिसऑर्डर्स आ सकते हैं, जीआई डिस्टर्बेंसेस आ सकती है, myopathy, rashes, fever and flu like syndrome. तो फाइनली अगर हम सारी antiviral drugs को समराइज़ करें तो इसके डिफरेंट ग्रुप्स बन सकते हैं। फॉर एग्जांपल पहला ग्रुप है that is anti herpes. ये ड्रग्स हम हर्पीज वायरस के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। कुछ ड्रग्स जो हैं वो हम साइटोमेगालो वायरस के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। कुछ ड्रग्स जो हैं वो एचआईवी वायरस के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। अब जो एचआईवी के अगेंस्ट यूज़ करेंगे उसमें डिफरेंट कैटेगरीज है। फॉर एग्जाम्पल फ्यूजन इनहिबिटर्स भी हो सकते हैं, एंट्री इनहिबिटर्स जिसे हम कहें सी सी आर फोर इनहिबिटर्स। इसके अलावा कुछ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर्स हो सकते हैं जिसमें न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर्स या फिर non nucleoside reverse transcriptase inhibitors आ सकते हैं। इसके अलावा कुछ और ड्रग्स होंगी जिन्हें हम प्रोटीएज इनहिबिटर्स कहेंगे और फाइनली कुछ ड्रग्स होंगी जिन्हें हम इंटीग्रेज स्ट्रैंड इनहिबिटर्स कह सकते हैं। उसके अलावा अगर इन्फ्लुएंजा के अगेंस्ट बात करें तो कुछ ड्रग्स होंगी वो इन्फ्लुएंजा ए और कुछ ड्रग्स होंगी इन्फ्लुएंजा टाइप बी के अगेंस्ट यूज़ होंगी। इसके अलावा कुछ antiviral drugs होंगी वो हेपेटाइटिस में यूज़ होंगी। सो कुछ जनरल ड्रग्स हैं, कुछ ड्रग्स हैं स्पेसिफिकली हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट यूज़ होंगी, कुछ ड्रग्स हैं स्पेसिफिकली हेपेटाइटिस सी के अगेंस्ट यूज़ होंगी। सो जो सी के अगेंस्ट यूज़ होंगी उनकी फर्दर डिवीजन है। For example N S three four A protease inhibitors हो सकती हैं या फिर N S five A inhibitors होंगी या फिर कुछ N S five B R N A polymerase inhibitors होंगी जो कि न्यूक्लियोसाइड और नॉन न्यूक्लियोसाइड दोनों में होंगे। सो अगर सबसे पहले एंटी हर्पीज़ की बात करें सो एंटी हर्पीज़ में आ सकती हैं एसाइक्लोवीर, वैलसिक्लोवीर, पेनसिक्लोवीर, फैमसिक्लोवीर, डोकोसानोल, आइडॉक्सयूरिडीन और ट्राइफ्लूरिडीन। इसके अलावा अगर साइटोमेगालो वायरस के अगेंस्ट यूज़ होने वाली ड्रग्स की बात करें तो गैनसाइक्लोवीर, वैलगैनसाइक्लोवीर, सिडोफोवीर, फोस्कारनेट, फोमीविरसिन और वाइडाराबीन आ सकती हैं। इसके अलावा अगर एचआईवी के अगेंस्ट यूज़ होने वाली ड्रग्स की बात करें तो जो पहली कैटेगरी है फ्यूजन इनहिबिटर्स, उसमें एनफ्यूविर्टाइड आ सकती है और कुछ ड्रग्स हैं एंट्री इनहिबिटर्स जिसे सी सी आर फोर इनहिबिटर्स कहते हैं, उसमें मायरावायरिक आ सकती है। इसके अलावा कुछ और ड्रग्स हैं जिन्हें रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर्स कहते हैं और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज में अगर पहले एन आर टी आईज को देखें which is nucleoside reverse transcriptase inhibitors, तो उसमें zidovudine, एबैकावीर, डाइडानोसिन, एम्ट्राइसिटाबिन और लेमिवुडीन, स्टेविडीन, टीनोफोविर और ज़ेलसाइटाबिन आ सकती हैं।
इसके अलावा अगर non nucleoside reverse transcriptase inhibitors की बात करें तो उसमें डिफरेंट ड्रग्स आ सकती हैं। फॉर एग्जांपल इसमें डेलाविर्डीन आ सकता है, इफाविरेंज़ आ सकती है, एट्राविरीन आ सकती है, टिवेरापीन आ सकती है, उसके अलावा रेल्पीवरीन आ सकती है। इसके अलावा अगर एचआईवी में यूज़ होने वाली बाकी ड्रग्स की बात करें तो इसमें पहला ग्रुप है प्रोटीएस इनहिबिटर्स, वो आ सकती हैं जिसमें आ सकते हैं एटाजीनावीर, डेरूनावीर, फोसएम्प्रीनावीर, इंडिनावीर, लोपिनावीर, राइटोनावीर, देन उसके बाद nelfinavir, saquinavir and then finally tipranavir. इसके अलावा अगर इंटीग्रेज स्ट्रैंड इनहिबिटर्स की बात करें तो उसमें रेल्टीग्रावीर, डोलुटीग्रावीर और एल्वीटीग्रावीर आ सकते हैं। अगर एंटी इन्फ्लुएंजा ड्रग्स की बात करें तो कुछ ड्रग्स जो इन्फ्लुएंजा टाइप ए के अगेंस्ट यूज़ होंगी उसमें अमेंटाडीन, रिमेंटाडीन आएंगी और कुछ ड्रग्स जो ए और बी दोनों के अगेंस्ट यूज़ होंगी तो उसमें ऑसिल्टामाइवीर, ज़ैनामाइवीर और पैरामाइवीर आ सकती हैं। इसके अलावा अगर हेपेटाइटिस के अगेंस्ट यूज़ होने वाली ड्रग्स की बात करें तो उसमें इंटरफेरॉन अल्फा, एडिफोविर, डाइपिवॉक्सिल, एंटीकावीर, लेमिवुडीन और राइबावेरिन आ सकती हैं। इसके अलावा अगर हेपेटाइटिस में स्पेसिफिकली हेपेटाइटिस बी वायरस की बात करें तो कुछ ड्रग्स हैं वो यूज़ हो सकती हैं। For example telbivudine, tenofovir, sofosbuvir and boceprevir. इसके अलावा हेपेटाइटिस में कुछ और ड्रग्स हैं जो हम हेपेटाइटिस सी वायरस के लिए यूज़ करेंगे। अब इसमें डिफरेंट कैटेगरीज हैं। सो अगर हम N S three four A protease inhibitors की बात करें तो सबसे पहले आ सकते हैं ग्रैंजोप्रावीर, देन हमारे पास आ सकती है paritaprevir and then finally simeprevir. इसके अलावा एंटी हेपेटाइटिस सी वायरस के अगेंस्ट यूज़ होने वाली ड्रग्स में अगर हम एन एस फाइव ए इनहिबिटर्स की बात करें तो उसमें आ सकता है डक्लेटासवीर, एल्बासवीर, लेपिडासवीर, ओम्बिटासवीर एंड वेलपैटासवीर। और फाइनली हेपेटाइटिस सी के अगेंस्ट यूज़ होने वाली अगर N S five B R N A polymerase inhibitors की बात करें तो उसमें अगर न्यूक्लियोसाइड में देखें तो सोफोसब्यूविर और अगर नॉन न्यूक्लियोसाइड में देखें तो उसमें डेजाब्यूविर आ सकती है।